पाकिस्तान की मदद रोकने वाला अमरीका अब और कड़े कदम उठा सकता है खास बात है कि ये कदम अगले 48 घंटे में उठाए जा सकते हैं आतंकियों को पालने पोस्तने वाले पाकिस्तान पर अमेरिका लगतार चाबुक चला रहा है आर्थिक मदद रोकने के बाद अब अमेरिका ने कहा है कि आने वाले कुछ घंटों में कुछ और सकत कदम दिख सकते हैं अमेरिका ने सेयुक्तराष्ट में भी कहा कि पाकिस्तान को आर्थिक मदद रोक कर उसने सही किया पाकिस्तान वर्सों से डबल गेम खेल रहा है निकी हली ने सेयुक्तराष्ट में साफ कहा कि आतंक पर पाकिस्तान लगाम नहीं लगाएगा दो से दी जा रही बाकी मदद भी रोक दी जाएगी अमेरिका ने पाकिस्तान को 1628 करोड की सैनी मदद रोकी है अमेरिका ने कहा है कि 15 साल में दो लाक करोड की मदद के बदले पाकिस्तान ने सिर्फ चल दिया अमेरिका पाबंदी लगाएगा पाकिस्तान पे उनके संबन बिगड़ते जाएंगे अमेरिकी एक्शन से पाकिस्तान की सरकार में हरकम पचा हुआ है उसके अख़वार अमेरिका की ख़बरों से भरे हुए है इसलामबाद से कराची तक सरकों पर टंप का विरोध दिख रहा है हद तो ये है कि आतंकी सरकना हाफित साईद के संगठन जमातु दावा के सैंको समर्थक भी कराची में अमेरिका का विरोध करते दिखे हमने जो कुर्बानियां दी हैं वो उनको नजर अंदाज कर रहे हैं जंग उनकी कुर्बानियां हम पाकिस्तान दे रहे हैं पाकिस्तान ने जो कुर्बानी दी है वो इसको वो एसान फरामोश है एसान फरामोशी वली बात किया उसने इस बीच भारत सरकार ने कहा है कि पाकिस्तान का असली चेहरा सब के सामने आ चुका है भारत संयोक तराश्टर संग में बरसों से कहता रहा है कि पाकिस्तान आतंकियों को पनाह देता है अब अमेरिकी कारिवाई ने साबित कर दिया है कि भारत जो कहता रहा है उसकी बात में वजन भी है और दम भी ऐसे में आतंकवाद के खिलाफ कारगर लडाई के लिए जरूरी है कि अब पाकिस्तान को आतंकी मुल्क घोशित किया जाए